Hello everyone, welcome back to Current Affairs by Ravi YouTube channel और मेरा नाम है अदिति। आज की इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं जो आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करवाने वाली हूँ उस टॉपिक का नाम है महारत्न कंपनियाँ। तो महारत्न कंपनियों से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। ये भी जानेंगे हम कि भारत में जो है अब प्रेजेंट में 2024 में जो है कितनी महारत्न कंपनियां प्रेजेंट है, जैसे कि 13 महारत्न कंपनियां हैं, उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगी। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि कितनी नवरत्न कंपनियां हैं और मिनी रत्न कंपनियों के बारे में भी डिस्कस करेंगे और महारत्न कंपनियों के ऊपर जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू का सेशन रहेगा उसे भी डिस्कस करेंगे। वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिए, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी आपके exam के टाइम पे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन। तो फ्रेंड्स, महारत्न कंपनियां जो है ये भारत सरकार के तहत सूचीबद्ध केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमियों को दी जाने वाली जो है एक स्थिति में से एक है। महारत्न व्यवस्था की शुरुआत जो है ये आपकी वर्ष 2010 में सार्वजनिक क्षेत्र में बड़े उद्यमों को वैश्विक दिग्गज बनाने के उद्देश्य से की गई थी। भारत सरकार जो है फ्रेंड्स कुछ मानदंडों को पूरा करने के आधार पर जो है सीपीएससी को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत करती है। वो तीन श्रेणियां कौन कौन सी हैं आपकी? महारत्न कंपनियां, नवरत्न कंपनियां और मिनी रत्न कंपनियां। फ्रेंड्स प्रेजेंट टाइम में जो है फरवरी 2024 में इंडिया में जो है टोटल 13 महारत्न कंपनियां हैं, 16 महारत्न नवरत्न कंपनियां हैं और 74 जो है वो मिनी रत्न कंपनियां हैं, ठीक है, नवंबर 2023 के अकॉर्डिंगली। कंपनियों को जो है फ्रेंड्स विभिन्न श्रेणियों में उनके टर्नओवर, मार्केट कैपिटल और लाभ के आधार पर जो है वर्गीकृत किया जाता है महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न कंपनियों में, ठीक है। अब हम बात करते हैं केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों की, जिन्हें कि सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस कहा जाता है। तो सीपीएसई जो है फ्रेंड्स इसकी शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। इसे जो है ये भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय द्वारा प्रशासित किया जाता है। और केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों का जो आशय है फ्रेंड्स उन कंपनियों से है जिनमें कि केंद्र सरकार या फिर अन्य सीपीएसई की प्रत्यक्ष हिस्सेदारी जो है वो आपकी होती है 51% या फिर वो इससे भी अधिक होती है, ठीक है। सार्वजनिक उद्यम विभाग सभी केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यमों के लिए जो है नोडल विभाग है और सार्वजनिक उद्यम विभाग जो है ये सीपीएसई के संबंध में फ्रेंड्स नीति को क्या करता है, तैयार करता है। महारत्न कंपनी जो है फ्रेंड्स इसे बनने के लिए निम्न मापदंडों को जो है पूरा करना, करना होता है। इसी के पश्चात जो है आपकी कंपनी महारत्न बन पाएगी। तो उन मापदंडों के बारे में एक बार मैं आपको बता देती हूँ। तो कंपनी जो है फ्रेंड्स उसे नवरत्न का दर्जा जो है आपका प्राप्त होना चाहिए। कंपनी को जो है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जिसे कि आप सेबी कहते हैं, इसके नियामकों के अंतर्गत जो है न्यूनतम निर्धारित सार्वजनिक हिस्सेदारी के साथ भारतीय शेयर बाजार में जो है सूचीबद्ध होना चाहिए।
विगत तीन वर्षों की अवधि में जो औसत वार्षिक व्यवसाय है, यानी कि एवरेज एनुअल टर्नओवर है फ्रेंड्स उस कंपनी का, वो आपका होना चाहिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक। पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक जो है उसका एवरेज एनुअल टर्नओवर होना चाहिए कंपनी का, महारत्न कंपनी बनने के लिए। पिछले तीन वर्षों में जो है फ्रेंड्स उस कंपनी की औसत वार्षिक निवल मूल्य यानी कि एवरेज एनुअल नेटवर्थ जो है वो आपकी होनी चाहिए फिफ्टीन थाउजेंड करोड़ रुपीस से अधिक, ठीक है। पिछले तीन वर्षों का औसत वार्षिक शुद्ध लाभ जो है यानी कि एवरेज एनुअल नेट प्रॉफिट उस कंपनी का वो आपका होना चाहिए पाँच हजार करोड़ रुपए से अधिक, ठीक है, पिछले तीन वर्षों का। कंपनियों की व्यापार के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो है वो महत्वपूर्ण उपस्थिति होनी चाहिए। आइए अब जानते हैं कि जो महारत्न कंपनी होती है फ्रेंड्स, इन्हें विशेष दर्जा क्यों मिला होता है। तो इसका जो उद्देश्य होता है ये होता है C S P C piece को वैश्विक बाजार में जो है प्रतिस्पर्धा करने के लिए और अधिक शक्ति और स्वायत्तता देने के लिए, जिसकी मदद से जो है इनकी वैश्विक दिग्गज बनने की राह में कोई अड़चन ना आए। उदाहरण, यदि बी एच ई एल यानी कि Bharat heavy electricals limited company जो है फ्रेंड्स, ये अपनी बेहतरी के लिए जो है 200 करोड़ रुपए का निवेश करना चाहता है, तो उसकी महारत्न स्थिति के कारण जो है कंपनी को भारत सरकार से जो है फ्रेंड्स अनुमति की जो है आवश्यकता नहीं होती। ये महारत्न कंपनी की जो है विशेषता होती है। महारत्न स्थिति कंपनियों को जो है सरकार से पूर्व अनुमति के बिना जो है कुछ सीमा तक निवेश करने में सक्षम बनाती है, ठीक है। महारत्न पद का लाभ क्या होता है अब इसके बारे में जानते हैं। तो महारत्न, अगर आपकी कंपनी को महारत्न जो है महारत्न में आपकी कंपनी है तो इसका कंपनी को क्या लाभ होगा। महारत्न का दर्जा जो है ये एक कंपनी को जो है फ्रेंड्स अन्य श्रेणियों जैसे कि नवरत्न और मिनी रत्न से अधिक स्वायत्तता और अधिकार देता है। मतलब अगर आपकी कंपनी जो है वो महारत्न कंपनी है तो उसे जो है नवरत्न और मिनी रत्न से अधिक जो है अधिकार प्राप्त होते हैं, ठीक है। वे भारत और विदेशों में विलय और अधिग्रहण कर सकते हैं जो कि नेटवर्थ के 15% की सीमा से अधीन है। महारत्न C P S Indian rupees one thousand crore से जो है 5000 करोड़ रुपए तक का निवेश कर सकते हैं। महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के बोर्ड जो है फ्रेंड्स ये वित्तीय संयुक्त उपक्रमों की शुरू करने के लिए इक्विटी निवेश कर सकते हैं, यानी कि इक्विटी इन्वेस्टमेंट जो है वो कर सकते हैं। ये महारत्न पद के लाभ होते हैं। अब हम जानते हैं जो भारत की टोटल 13 महारत्न कंपनीज हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि भेल के बारे में। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड जो है फ्रेंड्स ये भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की इंजीनियरिंग व विनिर्माण क्षेत्र की सबसे बड़ी जो है वो कंपनी है, जो कि क्या करती है, बिजली उपकरण बनाती है, औद्योगिक उत्पादों और प्रणालियों में जो है इसकी विशेषता है। फ्रेंड्स अगर बात करें भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के मुख्यालय की, तो इसके मुख्यालय आपके हैं नई दिल्ली में। स्थापना इसकी करी गई थी 13 नवंबर 1964 में, और जो करंट में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के सीईओ हैं उनका नाम है कोपू सदाशिव मूर्ति।
नेक्स्ट बात करते हैं भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की, यानी कि बीपीसीएल की। बीपीसीएल जो है ये एक अग्रणीय तेल और गैस की कंपनी है जो कि पेट्रोलियम उत्पादों के शोधन, विपणन और वितरण में शामिल है। भारत सरकार की तीसरी सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन और विपणन करने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है आपकी बीपीसीएल। मुख्यालय की बात करें, बीपीसीएल के मुख्यालय आपके मुंबई में है और स्थापना इसकी 1952 में हुई थी, राष्ट्रीयकरण 1976 में। अध्यक्ष एवं एमडी हैं करंट में फ्रेंड्स श्री कृष्ण कुमार। नेक्स्ट बात करते हैं कोल इंडिया लिमिटेड की, यानी कि सीआईएल की। तो ये जो है ये भारत और विश्व में जो है फ्रेंड्स सबसे बड़ी कोयला खनन कंपनी है। ये भारत सरकार के पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है जो कि कोयला मंत्रालय भारत सरकार के जो है अधीनस्थ है। बात कर, बात करें अगर सीआईएल के मुख्यालय की, तो इसके मुख्यालय जो है ये पश्चिम बंगाल की कोलकाता में है। स्थापना इसकी करी गई थी कोल इंडिया लिमिटेड की 1975 में। करंट में जो अध्यक्ष है उनका नाम है प्रमोद अग्रवाल। नेक्स्ट बात करते हैं भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड की, यानी कि गेल की। तो गेल इंडिया लिमिटेड भारत में जो है ये गैस उत्खनन करने वाली शीर्ष तकनीकी संस्था है। ये जो है ये प्राकृतिक गैस की खोज, उत्पादन, परीक्षण, वितरण और विपणन में शामिल अग्रणी प्राकृतिक गैस कंपनी है। बात करें इसके मुख्यालय की, इसके मुख्यालय आपके हैं नई दिल्ली में और इसकी स्थापना करी गई थी फ्रेंड्स गेल की 1984 में। अध्यक्ष जो है उनका नाम है संदीप कुमार गुप्ता। नेक्स्ट बात करेंगे हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की, यानी कि एचपीसीएल की। तो भारत सरकार की दूसरी सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन और विपणन करने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है फ्रेंड्स एचपीसीएल। एचपीसीएल जो है ये मुंबई और विशाखापत्तनम में इनकी जो है प्रमुख रिफाइनरी को संचालन करता है, जो कि गैसोलीन, डीजल, एलपीजी, विमानन टरबाइन ईंधन आदि एक विस्तृत श्रृंखला का जो है उत्पादन करती है। एचपीसीएल के मुख्यालय आपके मुंबई में है और इसकी स्थापना करी गई थी 1974 में। करंट में जो अध्यक्ष है फ्रेंड्स एचपीसीएल के, उनका नाम है पुष्प कुमार जोशी। नेक्स्ट बात करते हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की। तो ये जो है ये सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन और विपणन कंपनी है। आईओसीएल जो है ये एक प्रमुख तेल और गैस कंपनी है जो कि पेट्रोलियम उत्पादों के शोधन, विपणन और वितरण में शामिल है। ये कई रिफाइनरियों का जो है संचालन करती है। फ्रेंड्स जो आईओसीएल है इसके अध्यक्ष हैं करंट में श्रीकांत माधव वैद्य। मुख्यालय इसके हैं नई दिल्ली में और स्थापना इसकी करी गई थी 30 जून 1959 को। नेक्स्ट है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम यानी कि एनटीपीसी। एनटीपीसी जो है ये स्वच्छ और टिकाऊ ऊर्जा उत्पादन पर ध्यान देने वाली जो है भारत की अग्रणी बिजली उत्पादन कंपनी है। ये जो है ये कई थर्मल, हाइड्रो और नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाएं जो है फ्रेंड्स उन्हें संचालित करता है। एनटीपीसी जो है इसके हेडक्वार्टर्स आपके हैं नई दिल्ली में और एनटीपीसी की स्थापना हुई थी 7 नवंबर 1975 में। करंट में सीईओ की बात करें तो गुरदीप सिंह जो है वो एनटीपीसी के सीईओ हैं। नेक्स्ट कंपनी की बात करते हैं तो वो है आपकी तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी।
ओएनजीसी जो है फ्रेंड्स, ये तेल और गैस क्षेत्र में भारत की सबसे बड़ी जो है अन्वेषण और उत्पादन कंपनी है। ये जो है ये तेल और गैस संसाधनों की खोज, उत्पादन और वितरण में शामिल है। बात करें इसकी स्थापना की तो 14 अगस्त 1956 को जो है फ्रेंड्स ओएनजीसी की स्थापना हुई थी। मुख्यालय इसके जो है ये देहरादून में है और रजिस्टर्ड ऑफिस इसका नई दिल्ली में है। करंट में जो अध्यक्ष है उनका नाम है अरुण कुमार और ओएनजीसी की जो पहली महिला प्रमुख थी फ्रेंड्स उनका नाम था अलका मित्तल। मैं आपकी, आपको जो है काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा रही हूँ एक ही कंपनी में, ठीक है। तो आपने वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है। अगर चैनल पे आप न्यू स्टूडेंट है, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और न्यू न्यू वीडियो के लिए जो है आप हमारे साथ बने रहिए। नेक्स्ट आपकी है power grid corporation of India. तो ये जो है ये भारत में एक सरकारी स्वामित्व वाली जो है वित्तीय संस्था है जो कि देश में बिजली क्षेत्र के विकास और विस्तार के लिए वित्तीय सहायता को प्रदान करती है। ये जो है फ्रेंड्स ये सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में बिजली परियोजनाओं के वित्त पोषण और समर्थन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और power grid corporation of India जो है इसकी स्थापना आपकी तेईस अक्टूबर 1989 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ है? हरियाणा के गुड़गांव में। करंट में जो अध्यक्ष है इसके उनका नाम है आर के त्यागी। नेक्स्ट बात करते हैं steel authority of India limited की, यानी कि सेल की। तो सेल जो है ये भारत में एक प्रमुख इस्पात बनाने वाली कंपनी है जो कि देश भर में विभिन्न इस्पात संयंत्रों को का जो है फ्रेंड्स मालिक है और उनका संचालन करता है। ये इस्पात उद्योग के विकास में जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सेल के मुख्यालय की बात करें तो नई दिल्ली में इसके मुख्यालय है। स्थापना सेल की 24 जनवरी 1973 को करी गई थी। करंट में जो अध्यक्ष हैं सेल के उनका नाम है अमरेंदु प्रकाश। नेक्स्ट है आपके पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी कि पीएफसी। तो इसके बारे में जानते हैं तो पावर ग्रिड देश भर में जो है बिजली के परीक्षण और वितरण के लिए जिम्मेदार है। ये जो है एक विश्वसनीय फ्रेंड्स बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसकी स्थापना आपकी जुलाई 1989 में हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। करंट में जो अध्यक्ष और एमडी है फ्रेंड्स पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के, उनका नाम है परमिंदर चोपड़ा। नेक्स्ट कंपनी की बात करते हैं तो इसका नाम है ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड। फ्रेंड्स ये जो कंपनीज हैं ये सभी हम महारत्न कंपनीज डिस्कस करें हैं। इसके बाद जो है हम नवरत्न कंपनीज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आरईसी जो है फ्रेंड्स एक गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी है और ये जो है ये पूरे भारत में बिजली क्षेत्र के वित्त पोषण और अवसंरचना विकास पर ध्यान केंद्रित करती है। ये जो है ये विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत आती है, ठीक है। बात करें इसकी स्थापना की तो आरईसी की स्थापना 1969 में हुई थी। सीएमडी कौन है करंट में? वीके देवांगन। फ्रेंड्स आरईसी जो है इसे 22 सितंबर 2022 को जो है महारत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम का दर्जा दिया गया था।
नेक्स्ट बात करें ऑयल इंडिया लिमिटेड की, तो ऑयल इंडिया लिमिटेड जो है ये भारत सरकार के पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन सरकारी स्वामित्व वाली जो है भारत की एक बड़ी तेल एवं गैस कंपनी है और इसके मुख्यालय हैं आपके उत्तर प्रदेश के नोएडा में। स्थापना कब हुई थी ओआईएल की? तो ऑयल इंडिया लिमिटेड की स्थापना 18 फरवरी 1959 को की गई थी। करंट में जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है डॉक्टर रंजीत रथ। तो ये थी थर्टीन इंपॉर्टेंट महारत्न कंपनीज जिसके बारे में आपको बताया। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हम जानते हैं भारत की सोलह नवरत्न कंपनियों के बारे में। ठीक है फ्रेंड्स, जो महारत्न कंपनियां हैं इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है, इसलिए मैंने आपको जो है प्योर डिटेल में वो बता दिया। अब हम जो है सोलह नवरत्न कंपनियों के नाम जान लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, नंबर वन पे है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। इसकी स्थापना 1954 में हुई थी और मुख्यालय इसके बेंगलुरु में है। करंट में जो अध्यक्ष है फ्रेंड्स बीईएल के वो है भानु प्रकाश श्रीवास्तव। नेक्स्ट है container corporation of India limited. इसकी स्थापना 1988 में हुई थी। मुख्यालय की बात करें तो मुख्यालय नई दिल्ली में है और संजय स्वरूप जो है वो अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है इंजीनियर इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। इसकी स्थापना 1965 में हुई थी, नई दिल्ली में मुख्यालय है और वर्तिका शुक्ला जो हैं वो अध्यक्ष हैं। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है आपकी नेक्स्ट नवरत्न कंपनी। उसकी स्थापना की गई थी 1940 में, बंगलुरु में इसके मुख्यालय है और अशोक नाइक जो है ये करंट अध्यक्ष हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के। नेक्स्ट बात करते हैं महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड की। तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1986 में हुई थी। मुख्यालय की बात करें नई दिल्ली में मुख्यालय है और सुनील कुमार जो है करंट अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड। इसकी स्थापना 1981 में हुई थी। ओडिशा के भुवनेश्वर में इसके मुख्यालय हैं और श्रीधर पात्रा जो है वो अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट कंपनी है आपकी national buildings construction corporation limited. इसकी स्थापना 1960 में हुई थी। नई दिल्ली में मुख्यालय है। केपीएस स्वामी जो है, केपीएम स्वामी सॉरी, ये जो है करंट अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स एनबीसीसी के। नेक्स्ट बात करते हैं एनएलसी की, यानी कि नेवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो फ्रेंड्स इसकी स्थापना 1956 में की गई थी। तमिलनाडु के नेवेली में इसके जो है हेडक्वार्टर्स हैं। करंट में जो प्रसन्ना कुमार मोटुबल्ली हैं फ्रेंड्स ये इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट कंपनी राष्ट्रीय खनिज विकास निगम यानी कि एनएमडीसी। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1958 में। मुख्यालय कहाँ पे है? हैदराबाद में। करंट में अध्यक्ष कौन है? सुमित देव। नेक्स्ट कंपनी आपकी राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड। इसकी स्थापना 1971 में हुई थी। विशाखापत्तनम में इसके मुख्यालय है और पी मधुसूदन जो है करंट अध्यक्ष हैं इसके। नेक्स्ट कंपनी है शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 1961 में हुई। मुंबई महाराष्ट्र में इसके मुख्यालय हैं और विनेश कुमार त्यागी करंट अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट कंपनी रेल विकास निगम लिमिटेड है। 2003 में स्थापना करी गई थी इसकी। नई दिल्ली में मुख्यालय है। प्रदीप गौड़ जो है करंट अध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट कंपनी ओएनजीसी विदेश लिमिटेड, इसकी स्थापना 1965 में हुई थी, नई दिल्ली में मुख्यालय है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय केमिकल्स फर्टिलाइजर्स लिमिटेड यानी कि आरसीएफ, तो इसकी फ्रेंड्स स्थापना 1978 में की गई थी। नेक्स्ट कंपनी है इरकॉन इंटरनेशनल लिमिटेड, स्थापना कब हुई थी? 1976 में, नई दिल्ली में मुख्यालय है और ब्रिजेश कुमार गुप्ता जो है करंट सीएमडी और सीईओ है। फ्रेंड्स जो मैं आपको इस लिस्ट में उसका स्थापना का बता रही हूँ और हेडक्वार्टर्स हम डिस्कस कर रहे हैं, करंट अध्यक्ष के बारे में आपको बता रही हूँ, इन्हीं से रिलेटेड जो है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए आपको इस लिस्ट का जो है स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। आपको अच्छे से ये लिस्ट जो है पढ़ के जानी है अपने एग्जाम से पहले, अगर कंपनियों से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो वो इन्हीं में से आएगा। नेक्स्ट है राइट्स लिमिटेड, इसकी स्थापना 1974 में हुई थी, गुरुग्राम हरियाणा में जो है फ्रेंड्स इसके मुख्यालय है और राहुल मित्तल जो है करंट सीएमडी है इस कंपनी के। तो ये थी नवरत्न कंपनी है 16, ठीक है। अब लिए आज के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के सेशन को जो है डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, steel authority of India limited यानी कि सेल जो है फ्रेंड्स इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष है उनका क्या नाम है? राइट आंसर क्या रहेगा? Option number B Amarendu Prakash जो है ये करंट में फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं steel authority of India limited के। ये इनकी इमेज है, आप इमेज के थ्रू इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, ऑयल इंडिया लिमिटेड के वर्तमान अध्यक्ष जो है उनका क्या नाम है? Right answer is option number D doctor Sanjeet Rath. Next question, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के वर्तमान जो सीएमडी है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो राइट आंसर इसका आपका क्या रहेगा? Option number D VK Dewangan जो है ये करंट में सीएमडी है ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के। Next question, power finance corporation की जो वर्तमान अध्यक्ष है उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Parminder Chopra जो है करंट में अध्यक्ष हैं पीएफसी की। Next question, power grid corporation of India के वर्तमान अध्यक्ष जो है फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D R K Tyagi जो है करंट में अध्यक्ष हैं friends power grid corporation of India के। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is option number D Arun Kumar जो है ये करंट में अध्यक्ष हैं ओएनजीसी के। नेक्स्ट है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम यानी कि एनटीपीसी के जो सीईओ हैं फ्रेंड्स करंट में उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है गुरदीप सिंह यानी कि option number A is the correct answer of this question. Next question, Indian Oil Corporation Limited यानी कि आईओसीएल के वर्तमान अध्यक्ष हैं जो उनका क्या नाम है? Right answer is option number C Shrikant Madhav Vaidya जो हैं ये करंट में अध्यक्ष हैं friends Indian Oil Corporation Limited के। नेक्स्ट है आपका question, Hindustan petroleum corporation limited यानी कि एचपीसीएल के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है पुष्प कुमार जोशी यानी कि option number B correct answer हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड यानी कि गेल के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? Right answer is option number B Sandeep Kumar Gupta current में जो है अध्यक्ष हैं गेल के। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, कोल इंडिया लिमिटेड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Right answer is option number B Pramod Agarwal जो है ये कोल इंडिया लिमिटेड के फ्रेंड्स करंट में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है आपका भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल के वर्तमान अध्यक्ष का क्या नाम है? Right answer is option number B Shri Shri G Krishna Kumar जो है फ्रेंड्स ये बीपीसीएल के वर्तमान अध्यक्ष हैं। इमेज के थ्रू भी आप इन्हें देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Right answer is option number C Koppu Sadashiv Murthy. ये जो है करंट में फ्रेंड्स अध्यक्ष हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के। तो ये तो थे हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टीन क्वेश्चंस। इससे पहले मैंने आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताई थी, कंपनीज के बारे में भी हमने डिस्कस करा। उम्मीद करती हूँ आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा। अब मैं आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आपने मुझे जो है कमेंट सेक्शन में देना है कंप्लीट वीडियो देखने के साथ ही। देखिए फ्रेंड्स, छोटा सा टॉपिक है लेकिन आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी एग्जाम में जो है उस कंपनी का हेडक्वार्टर्स पूछ लिया जा सकता है, सीईओ करंट कौन है वो पूछ लिए जा सकते हैं, या फिर अध्यक्ष कौन है ये पूछ लिया जाता है, या फिर कभी कभी पूछ लिया जाता है कि उस कंपनी की स्थापना कब की गई थी। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको इसी वीडियो में जो है कंप्लीट करवा दिए। अब टू क्वेश्चन के टेस्ट आपने जो है आंसर्स मुझे कमेंट सेक्शन में देने हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका टेस्ट का, steel authority of India limited यानी कि सेल के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? फोर ऑप्शंस आपके पास है, राइट आंसर कमेंट सेक्शन में आपने बताना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन यानी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो पीएफसी के जो भी वर्तमान अध्यक्ष होंगे आपने उनका नाम मुझे बता देना है कमेंट सेक्शन में। और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो हमारी फ्रेंड्स ई बुक थी लास्ट वन ईयर की यानी कि 2023 की, वो भी लॉन्च हो चुकी है। और अगर आपको लास्ट मंथ यानी कि जनवरी 2024 की बुक चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, www.ravibooks.pdf.com के नाम से है। यहाँ आपको हमारी सारी ई बुक्स मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको इंडियन Polity की ई बुक मिल जाएगी 5555 प्लस क्वेश्चंस वाली। इसी के साथ आप जनवरी 2024 की बुक भी खरीद सकते हैं यहाँ पे हिंदी मीडियम में, और इंग्लिश मीडियम आपको दोनों मीडियम में मिल जाएगी। और 2023 के ईयरली बुक भी अगर आपको चाहिए वो भी आपको यहीं मिल जाएगी। इसी के साथ आपको यहाँ पे फ्रेंड्स हमारी इंग्लिश मीडियम्स की बुक भी मिल जाती है। अगर कोई इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट ये वीडियो देख रहा है तो वो भी आप हाँ, हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। वहाँ पे आपको इंग्लिश मीडियम में भी जो है ई बुक्स प्रोवाइड करवाई जाती हैं। बायो की ई बुक मिल जाएगी आपको, Polity की ई बुक मिल जाएगी इंग्लिश में, इंग्लिश में आपको ईयरली बुक मिल जाएगी और जैन मंथ की भी ई बुक मिल जाएगी आपको इंग्लिश मीडियम में। तो ज़रूर विजिट करिएगा www.ravibooks.pdf.
इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज़रूर चेकआउट कर लेना। इसी के साथ हमारा मोबाइल ऐप लॉन्च हो चुका है Ravi study I Q G K के नाम से। अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं और अगर आपको कुछ भी कंटेंट पढ़ना है या फिर क्विज लगवाना है Current Affairs या फिर स्टैटिक जीके का, तो आप इस मोबाइल ऐप को प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल का लोगो लगा हुआ होगा Ravi study I Q GK का। तो अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very best for your upcoming exams.